हेलो बच्चों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। क्लास टेंथ के बच्चे अवतल दर्पण द्वारा अवतल दर्पण के सूत्र और उत्तल दर्पण का सूत्र, जिसे दर्पण का सूत्र बोलते हैं, one upon F equal one upon V plus one upon F का फार्मूला आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया था। आज इस लेक्चर में पढ़ेंगे रेखीय आवर्धन या आवर्धन क्या होता है समझेंगे। दर्पण के आवर्धन की बात करें तो देखो, दर्पण के आवर्धन का जो फार्मूला होता है वो आवर्धन बराबर होता है, आवर्धन m बराबर कहता है प्रतिबिंब की लंबाई अपॉन वस्तु की लंबाई, प्रतिबिंब की लंबाई अपॉन वस्तु की लंबाई। तो इससे आपका बनता है क्या कि प्रतिबिंब की लंब दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की लंबाई तथा वस्तु की लंबाई के अनुपात को आवर्धन कहते हैं या रेखीय आवर्धन कहते हैं। क्लियर? दर्पण का आवर्धन कहते हैं। दर्पण के आवर्धन का फार्मूला क्या हुआ? प्रतिबिंब, परिभाषा कैसे लिखेंगे? दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की लंबाई, दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की लंबाई तथा दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की लंबाई तथा वस्तु की लंबाई के अनुपात को क्या कहते हैं? आवर्धन कहते हैं। क्लियर? अब देखो आवर्धन के प्रतिबिंब की अगर लंबाई को ले ले आई I dash और इसको ओ ओ डैश, तो आई I dash बराबर हो जाएगा ओ ओ डैश के। अब बात करते हैं किसकी, प्रतिबिंब के। अब इसके रेखीय आवर्धन के फार्मूले के डेरिवेशन के वी और यू के फॉर्म में, मतलब वस्तु की दूरी और प्रतिबिंब की दूरी के रूप में आवर्धन का फार्मूला क्या होता है। तो ये हमने ले लिया एक उत्तल दर्पण। कौन सा दर्पण है बच्चों? उत्तल दर्पण। ये उत्तल दर्पण लिया, इसका हम लोगों ने ये ध्रुव पी मान लिया और क्या किया कि माना कि इस पे मुख्य, इसके अक्ष पर, मुख्य अक्ष पर एक वस्तु रखी है O O dash, O O dash एक वस्तु रखी है। क्या होगा, इसके समांतर प्रकाश की किरणें जाएंगी। तो आप लोगों को पीछे पढ़ा चुके हैं पिछले लेक्चर में कि जब क्या होती हैं, जो समांतर प्रकाश की किरणें जाती हैं वो अवतल दर्पण में कहाँ से होके जाती हैं, मुख्य फोकस से होके जाती हैं। और यदि प्रकाश की किरण कहाँ से होके जा रही है, वक्रता केंद्र से होके जा रही है, तो क्या होती है कि जैसे जाती है वैसे ही रिटर्न हो जाती है, वापस आ जाती है। ये दोनों किरणें कहाँ पे एक दूसरे को काट रही हैं, I dash पे काट रही हैं। और I dash से अगर हम मुख्य अक्ष पर लंब डाल दें, I dash से मुख्य अक्ष पर ये लंब डाल दें आई I dash, तो ये वस्तु किसका, वस्तु ओ ओ डैश का प्रतिबिंब कहलाता है। अब देखो एक किरण आप लोगों ने डाली है ऐसे, एक ऐसे किरण डाल दीजिए, ये वाली परावर्तित होके यहाँ से जाएगी। और इसमें ध्यान देना कि ये वाला कोण क्या होगा, I equal होता अपॉन ये और ये होगा आर, और ये दोनों के दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। क्योंकि प्रकाश के परावर्तन का आपने नियम पढ़ा था, दूसरा नियम नंबर दो पिछले लेक्चर में पढ़ा हुआ है, पीछे आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो जिन बच्चों ने सबसे पहले वाले लेक्चर, इससे पहले जितने लेक्चर पढ़े उन्होंने नहीं देखा तो सबसे पहले वो लेक्चर देखें। लेक्चर ढूँढने के लिए क्या करें, चैनल में जाएँ, प्लेलिस्ट में देखें और प्लेलिस्ट में देखें क्लास टेंथ थ्योरी या क्लास टेंथ दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस, उसमें जाके फिजिक्स में सर्च करके आप लेक्चर देख सकते हो। तो प्रीवियस लेक्चर देखने के बाद यहाँ आए, उसके बाद आपको और अच्छे से समझ में आएगा। उसमें बताया था प्रकाश के परावर्तन, परावर्तन में कि आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो ये भैया हो गया आपतन कोण और ये हो गया परावर्तन कोण, ये इस पर हो गया यहाँ पे इस पॉइंट पे लंब, तो ये आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में क्या होगा, बराबर होगा। क्लास टेंथ के ट्रिएंगल में, त्रिभुज में आपको बताया जाता है कि क्या होता है, समरूप त्रिभुज की संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। और समरूप त्रिभुज क्या होते हैं, जिनके कोण एक जैसे हों, ठीक है, या उनकी संगत भुजाओं का अनुपात हो बराबर हो। तो इसमें देखो इस त्रिभुज हम लेंगे ओ ओ डैश पी और आई I dash P, ये समरूप हैं। समरूप कैसे हैं, ये इस पे 90 डिग्री बना रहा है, ये इस पे 90 डिग्री बना रहा है, इसका कोण ये वाला और इसका कोण ये वाला दोनों आपस में बराबर हैं। तो ये और ये कोण इसके और इसके बराबर हैं, तो जब दो कोण आपस में बराबर हों तो तीसरा तो बराबर ही होगा। इसका मतलब ये कैसे त्रिभुज हैं, समरूप त्रिभुज हैं। तो समरूप त्रिभुजों लेंगे, समरूप त्रिभुज ओ ओ डैश पी तथा त्रिभुज आई I dash P में इनकी संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होगा। तो इसकी जो संगत भुजा हो गई ओ ओ डैश, इसकी जो संगत भुजा हो गई वो क्या उनसी हो गई, आई I dash, और इसकी जो ये इसके बाद ये तो हो गई लंब दोनों पे, आधार इसका हो गया यहाँ से पी से ओ, जैसे ये हो गया क्या ओ ओ डैश तो आई I dash, जब पी ओ लेंगे तो क्या लेंगे P I, P O upon P I. Clear. अब ओ ओ डैश ऐसे ही बना रहने दो। आई I dash हमेशा जब प्रतिबिंब में नीचे बनता है तो इसको किस चिन्ह के साथ लिया जाता है, माइनस चिन्ह के साथ लिया जाता है, तो माइनस के I I dash. P O, P से ओ की दूरी काय की दूरी है, ये वस्तु की दूरी, और वस्तु की दूरी होती है यू।
और प्रतिबिंब की दूरी होती है वी। आपको बता चुके हैं आपतित किरण ये है और हम दूरी नाप रहे हैं इस तरफ, तो इसके जस्ट पिछले लेक्चर में इस इसके लेक्चर दो लेक्चर छोड़ के आपको बताया गया था कि आपतित किरण की दिशा में नापी जाने वाली दूरियाँ धनात्मक लेते हैं, या दर्पण के उस तरफ जो दूरियाँ यहाँ से नापते हैं वो धनात्मक होती हैं, दर्पण के इस तरफ वाली दूरियाँ सारी ऋणात्मक होती हैं। तो पी से जब इस तरफ आएंगे तो क्या मिलेंगे, ऋणात्मक में। तो पी से ओ की दूरी किस क्या होगी, माइनस के यू. पी से आई की दूरी क्या होगी, माइनस के वी. माइनस से माइनस कैंसिल, तो ओ ओ डैश अपॉन, या इस माइनस से इस माइनस को काट दीजिए, आई I dash बराबर हो जाएगा you upon we, वो भी क्या आएगा माइनस का। इसका उल्टा करेंगे I I dash upon O O dash बराबर माइनस वी अपॉन यू, ये भी उल्टा हो जाएगा, वी ऊपर चला जाएगा। और I I dash upon O O dash, I I dash upon O O dash क्या था, आवर्धन के। तो एक तो फार्मूला ये बन गया आवर्धन एम बराबर ये हो गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, Numerical में इनकी ज़रूरत पड़ेगी, बहुत ज़्यादा आपको ज़रूरत पड़ने वाली है इसकी। अब देखिए कुछ नोट समझिए। नोट्स फर्स्ट नोट में कह रहा है कि यदि क्या हो कि प्रतिबिंब क्या बने, ये कैसा बन रहा है, वास्तविक बन रहा है और उल्टा बन रहा है। तो जब प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा हो तो आवर्धन किस में आता है, ऋणात्मक आता है। जब प्रतिबिंब वास्तविक व उल्टा हो तो आवर्धन ऋणात्मक होता है। First point. सेकंड पॉइंट में जब प्रतिबिंब आभासी व सीधा बने तब आवर्धन धनात्मक होता है। तब आवर्धन क्या होता है, धनात्मक होता है, क्योंकि प्रतिबिंब वास्तविक कब बनता है, उत्तल दर्पण बनता है, और एक कंडीशन में इसमें बनता है अवतल दर्पण में। अवतल दर्पण में कब बनता है, जब वस्तु कहाँ रखी हो, दर्पण के ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच स्थित हो। और उत्तल दर्पण में सहर कंडीशन बनता है। प्रतिबिंब कैसा बनता है, सीधा बनता है और इस ओर बनता है। और इस ओर जब बनता है तो क्या लेंगे, प्रतिबिंब की दूरी को ले लेते हैं पॉजिटिव, तो ये जब पॉजिटिव हो जाता है तो ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाता है प्लस, और ये भी ये पहले से प्लस, तो क्या आंसर किस में आता है, प्लस में आता है। क्लियर? तो ये बेटा नोट कर लीजिए।
तो देखिए आवर्धन के बाद पढ़ेंगे प्रकाश का परावर्तन। अब देखिए एक चीज़ समझिए कि जो आवर्धन और दर्पण के फार्मूले से रिलेटेड Numerical हैं, सबसे ज़्यादा इसी से रिलेटेड Numerical आते हैं। तो आप क्या करेंगे, उन Numerical को डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है जिनको हमने पहले ही पढ़ा रखा है Numerical को, तो वो उससे जाके आप लोग सर्च करके आप लोग पढ़ लेंगे, Numerical लगाएंगे। क्लियर। और आपको फिर भी कोई दिक्कत हो रही तो आप क्या करेंगे, कमेंट्स करके जरूर बताएंगे कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो उस हिसाब से दोबारा हम Numerical फिर से पढ़ा देंगे। अब आपकी हेडिंग है प्रकाश का परावर्तन की प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। प्रकाश का, सॉरी परावर्तन पढ़ चुके हैं, प्रकाश का अपवर्तन, refraction of light, refraction of light, प्रकाश का अपवर्तन। अब देखो समझो प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है कि आपको पता है कि प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, अगर पारदर्शी माध्यम है तो प्रवेश कर जाती है। जैसे वायु से कांच में आपने देखा होगा प्रवेश कर जाती है, हमें दिखती है प्रकाश किरण। या आपने जल में देखा होगा कि स्वच्छ जल रखा हो, भरा हो और उसमें आपको नीचे तक तल तक आपको स्पष्ट दिखेगा अगर जल क्या है, शुद्ध है या मतलब साफ है। तो अपवर्तन में मतलब होता क्या है कि जब प्रकाश की किरण को क्या करते हैं, जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। मतलब अगर इसको ऐसे जाना चाहिए तो ये ऐसे सीधे जाना चाहिए, लेकिन ये सीधे ना जाकर या तो ये इस तरफ चली जाती है और या इस तरफ आ जाती है। ये क्या है आपका अभिलंब। तो ये या तो अभिलंब की ओर झुक जाएगी या अभिलंब से दूर हट जाएगी। कब ऐसा होगा और क्यों होगा ये भी अभी बताते हैं। तो ये तो हो गया आपका अभिलंब, नॉर्मल अभिलंब हो गया। इसके बाद बात करें तो ये क्या है, आपतन कोण है आई। ये क्या है, ऐसे प्रकाश की किरण गई तो इधर जाना चाहिए, तो इधर तो गई नहीं। अभिलंब से परावर्तित किरण की, तो ये हो गया परावर्तन कोण आई। तो डिफिनीशन क्या होगी प्रकाश के अपवर्तन की, कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। इस घटना को ही क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। अब देखिए जो ये प्रकाश की किरण आती है, पहले माध्यम में चलने वाली प्रकाश की किरण को बोलते हैं आपतित किरण। क्या कहलाती है भैया, आपतित किरण, इसको बोलते हैं आपतित किरण। और दूसरे माध्यम में प्रवेश करने वाली प्रकाश की किरण को बोलते हैं अपवर्तित किरण।
इसको आपतित किरण प्रकाश के परावर्तन में भी कह रहे थे, बस उसमें उसी माध्यम में जो वापस लौट जाती थी उसको क्या बोलते थे? परावर्तित किरण। इसके बाद ध्यान दीजिए कि इस पॉइंट को जो ये बिंदु है इसको बोलते हैं आपतन बिंदु। उसमें भी यही था सेम, आपतन बिंदु, आपतन बिंदु। क्लियर। ये जो अभिलंब और आपतित किरण के बीच कोण बनता है इसको बोलते हैं आपतन कोण। क्या कहलाता है भैया? आपतन कोण। और अभिलंब, ये पूरा अभिलंब हो गया, अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच बनने वाले कोण को बोलते हैं अपवर्तन कोण। ये कहलाता है अपवर्तन कोण। तो डेफिनेशन क्या होगी कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। इसके बाद बात आई कि प्रकाश के अपवर्तन के नियम। तो प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम होते हैं। कितने नियम? प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम। पहला नियम कि आपतित किरण, ये कौन सी किरण? आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब। आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल पर होते हैं। क्लियर। दूसरा नियम क्या था कि आपतन कोण की ज्या, ज्या को जानते हैं आप लोग, साइन जो होता है एस I N E, या जब साइन थीटा लिखते हैं तो ये जो साइन होता है इसको फुल लिखते हैं साइन, और इसको हिंदी में बोलते हैं ज्या। तो इस पे सेकंड नियम में यही कहता है कि आपतन कोण की ज्या, सेकंड नियम इधर हम लिखे दे रहे हैं, आपतन, आपतन कोण की ज्या स्क्रीन में दिख रहा है आपको। तो आपतन कोण की ज्या, आपतन कोण क्या था? आई, आई की ज्या, और अपवर्तन कोण की ज्या, अपवर्तन कोण क्या था? आर, तो आर की ज्या का मतलब साइन का अनुपात जो होता है, क्या मतलब हो गया? अपॉन का अनुपात जो होता है वो सदैव नियत होता है या नियतांक होता है। क्लियर। क्या होता है? नियतांक होता है। और इसे ही क्या कहते हैं? स्नेल का नियम भी कहते हैं। इसे जो अपवर्तन का सेकंड नियम है उसे ही क्या कहते हैं? स्नेल का नियम भी कहते हैं। इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं। तो कह रहा है आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात सदैव नियत होता है, इसे ही क्या कहते हैं? स्नेल का नियम भी कहते हैं। ये क्या हो गया? अपवर्तन के नियम नंबर दो।
इस नियतांक को क्या लिखते हैं, एन से भी लिखते हैं और कहीं कहीं म्यू भी लिखा होता है। एन क्या है, पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक। एन बराबर है पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक। पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक है। जैसे ये वायु है, ये कांच है, तो ये क्या होगा, वायु के एन क्या है, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। ये जल है और ये कांच है, तो क्या होगा, जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। क्लियर, नोट कीजिए इतना। तो ये आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। अब देखो क्या किया जाए कि अगर आपसे कह दे कह दे पूछ दे अपवर्तनांक की परिभाषा बताइए कि अपवर्तनांक क्या है, तो देखो होता क्या है अपवर्तनांक, ये कि यदि प्रकाश की किरण क्या हो, यदि प्रकाश की किरण वायु से किसी माध्यम में जा रही हो, ये हो गया वायु और इस तरफ कोई अन्य माध्यम है, तो वायु से जब कहाँ पे जा रही हो, किसी अन्य माध्यम में जा रही हो, तो क्या होगी, ये अभिलंब की ओर झुक जाएगी, ये ऐसे ना जाकर ये इस तरफ आ जाएगी। अगर ये ऐसे जा रही है तो ये इस तरफ आ जाएगी। क्लियर। ऐसा क्यों होता है ये अभी हम आपको समझा रहे हैं कि अभिलंब से दूर क्यों हटती है और पास क्यों आती है। ये हो गया आपतन कोण आई और ये हो गया अपवर्तन कोण आर। तो परिभाषा क्या होगी अपवर्तनांक की कि यदि प्रकाश की किरण निर्वात अथवा वायु, ये क्या हो, निर्वात हो अथवा वायु हो, निर्वात अथवा वायु से किसी अन्य माध्यम में जा रही हो, जब प्रकाश की किरण निर्वात अथवा वायु से किसी अन्य माध्यम में जा रही हो तो आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात जो होता है वो उस माध्यम का अपवर्तनांक या निरपेक्ष अपवर्तनांक कहलाता है। क्या कहलाता है, निरपेक्ष या निरपेक्ष अपवर्तनांक या अपवर्तनांक कहलाता है। फिर से समझिए एक बार, जब प्रकाश की किरण निर्वात अथवा वायु से, निर्वात क्या होता है, जहाँ पे वायु भी मौजूद ना हो, ठीक है, जब प्रकाश किरण निर्वात अथवा वायु से किसी माध्यम में जाती है तो आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या का जो अनुपात होता है वो क्या कहलाता है, निरपेक्ष अपवर्तनांक या अपवर्तनांक कहलाता है। इंग्लिश बोलते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्लियर। तो ये आपने समझा अपवर्तनांक के बारे में। इसके बाद देखो भैया, अब प्रकाश की किरण क्या होती है, जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी, सघन माध्यम से कहाँ जा रही हो प्रकाश की किरण? विरल माध्यम में जा रही हो। जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हो तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है, दूर हटती है। आप नोट में पूरा लिखेंगे कि जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। कहोगे बताओ क्यों? अरे बता रहे हैं, थोड़ा सब्र करो। ये भी बता रहे हैं कि ऐसा क्यों होता है। और जब कहाँ से जा रही हो, विरल से किसमें जा रही हो? विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रही हो, विरल से सघन में जा रही हो, तो क्या होती है? अभिलंब की ओर झुक जाती है, अभिलंब की ओर झुक जाती है, अभिलंब की ओर झुकती है। जैसे ये वायु से कहाँ गई, किसी माध्यम में गई तो किस तरफ आ गई? अभिलंब की ओर। इसको जाना कैसे चाहिए था? सीधे जाना चाहिए था, लेकिन सीधे ना जाके क्या हुई? अभिलंब की ओर झुक गई। क्लियर? अब बात आती है कि ऐसा होता क्यों है। तो पहले तो आपने ये नोट कर लिया होगा कि जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है, और जब विरल से सघन में जाती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है। अब बात ये आई कि सघन और विरल क्या है माध्यम। तो सघन और विरल समझने से पहले एक छोटी सी बात समझिए। ये एक रेखा है और ये दूसरी रेखा है, कौन से बड़ी है? तो आप कहेंगे कि ये वाली छोटी है और ये वाली बड़ी है। लेकिन इसके बगल में हम एक और ऐसे रेखा खींच दें, तब आप क्या कहेंगे, कौन सी छोटी है कौन सी बड़ी है? आप कहेंगे ये छोटी है और ये बड़ी है। क्लियर? अभी तो आप कह रहे थे ये बड़ी है ये छोटी है, अब कह रहे हैं आप ये बड़ी है तो ये छोटी है। तो आप कहेंगे कि भैया हम एक दूसरे से तुलना करके बताएंगे कि कौन छोटी है कौन बड़ी है, ऐसे डायरेक्ट नहीं बता सकते। अगर आपको केवल एक रेखा दे देता ये, आपसे कह देता ये बड़ी है ये छोटी है, तो आप कहेंगे इसके बगल में और कुछ दीजिए जिससे आपको पता चले, एक और रेखा बनाइए, या तो तब पता चलेगा कि ये छोटी है कि ये बड़ी है। एक दूसरे से कंपेयर करके तुलना करके ही बताया जा सकता है कौन छोटा है कौन मोटा है और कौन लंबा है कौन छोटा है। क्लियर? तो मतलब सघन और विरल भी सेम यही है। सघन का मतलब होता है जिसके अणु पास पास हों, जो सॉलिड और ठोस हो, और विरल का मतलब होता है क्या कि जिसके अणु दूर दूर हो या जो मुलायम हो, सॉफ्ट हो। तो जैसे अगर आपसे बात कर दे किसकी, वायु और कांच की या वायु और जल की, अब आपसे कहा जाए कि सघन कौन है, विरल कौन है, तो आप कहेंगे कि ये वायु विरल है, कम ठोस है जल की अपेक्षा, और जल क्या है, सघन है। लेकिन यदि हम इसी जगह पे क्या करें कि जल के साथ हम ले लें कांच, और अब आपसे कहें कि सघन कौन है, विरल कौन है इन दोनों में, तो आप कहेंगे ये विरल है और ये सघन है। इसके बाद यदि हम क्या करें, सघन के यहाँ पे ले लें हम हीरा, डायमंड, तो आप कहेंगे क्या कि ये क्या है, ये विरल है और ये सघन है। तो मतलब सघन और विरल एक दूसरे की तुलना करके ही बताया जा सकता है कौन सा माध्यम सघन माध्यम है और कौन सा माध्यम विरल माध्यम है। इस प्रकार आपको उम्मीद करते हैं बच्चों सघन और विरल समझ में आ गया होगा। ये अगर वायु है और ये क्या है, कोई माध्यम है या कांच है, तो ये क्या होगा, विरल, और ये क्या होगा, सघन। क्लियर। अब आपको पता है कि वायु में प्रकाश की चाल जो होगी वो जल से अधिक होगी, इसमें जल में कांच से प्रकाश की चाल अधिक होगी, जल में जो प्रकाश की चाल होगी वो कांच में प्रकाश की चाल की अपेक्षा अधिक होगी, और जो कांच में प्रकाश की चाल होगी वो हीरे की अपेक्षा अधिक होगी। मतलब ये अगर वी ए है, या इसको वायु में प्रकाश की चाल को सी से लिखते हैं, जल में वी जी लिख सकते हैं, कांच में जल में वी डब्ल्यू लिख सकते हैं, डब्ल्यू मतलब वाटर, जी मतलब ग्लास, और वी का मतलब डी का मतलब डायमंड, कैपिटल डी बना दें। तो अगर इंटर वालों ने देखा तो कहेंगे वी डी तो होता है वेलोसिटी, वो भी कौन सा, अनुगमन वेग, ड्रिफ्ट वेलोसिटी, इसलिए कैपिटल डी बना दिया। तो ये क्या होगा, ये इससे बड़ा, ये इससे बड़ा, ये इससे बड़ा, इस प्रकार इनके वेग में अंतर आएगा। अब ये हमने क्यों बताया वेग के बारे में, क्योंकि वेग के बारे में इसलिए बताया कि वेग की आपको आवश्यकता पड़ने वाली है किसमें, ये बताने के लिए कि प्रकाश की किरण दूर क्यों हट रही है और पास क्यों आ रही है। तो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि हेडिंग डालिए। सबसे पहले हेडिंग आपकी है कि अपवर्तनांक तथा प्रकाश की अपवर्तनांक तथा प्रकाश की चाल में संबंध। अपवर्तनांक तथा प्रकाश की चाल में संबंध। तो देखो अपवर्तनांक बराबर होता है किसी माध्यम का अपवर्तनांक, माध्यम का अपवर्तनांक या निरपेक्ष अपवर्तनांक बराबर होता है ए एन जी बराबर ए मतलब पहला माध्यम क्या है, वायु, और दूसरा क्या है, ग्लास है। तो वायु में प्रकाश की चाल और नीचे आ गया माध्यम में प्रकाश की चाल। तो ए एन जी इक्वल वायु में प्रकाश की चाल होती है सी और माध्यम में प्रकाश की चाल होती है वी, हमने मान ली। तो ये हो गया अपवर्तनांक का फार्मूला। अब क्या करें, अगर दे दे G N W, G N W का मतलब ग्लास, मतलब कांच में कांच के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक। ये क्या था, वायु के सापेक्ष कांच का, कांच के सापेक्ष जल का कह दे तो जो माध्यम, या ऐसे समझो वन एंड टू, पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक। तो ऊपर पहला था तो यहाँ पे होगा पहले माध्यम में प्रकाश की चाल, पहले माध्यम में प्रकाश की चाल अपॉन दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल। क्लियर। तो ये आपका मेन फार्मूला आ गया और इसकी भी अभी आपको ज़रूरत पड़ने वाली है इन दोनों की, तो ये दोनों नोट कर लीजिए। देखिए बात करते हैं कि प्रकाश की किरण सघन से विरल में जाने पर अभिलंब से दूर क्यों हटती है और विरल से सघन में जाने पर अभिलंब के पास क्यों आती है। ये हो गए दो माध्यम, ये हो गया विरल, ये हो गया सघन, ये हो गई प्रकाश की किरण। ये ऐसे होके क्या जा रही है, अगर विरल से सघन में जा रही तो अभिलंब की ओर झुक जाएगी। ये हो गया आई, ये हो गया आर। अब देखो आपने पढ़ा है कि साइन आई अपॉन होता है साइन आर. क्लियर. ये माध्यम वन है, माध्यम दो है, तो यहाँ से हो गया one and two, one and two हो गया। अब देखो इसको समझिए कि sine I upon sine R आया तो sine I upon sine R बराबर वन एंड टू का मतलब हो गया माध्यम एक में प्रकाश की चाल, माध्यम एक में या हम डायरेक्ट लिखे दे रहे हैं V one velocity in medium one, पहले माध्यम में प्रकाश की चाल, और ये वेलोसिटी इन मीडियम टू दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल। आपको बताया कि जैसे ये वायु है, ये जल है, तो इसमें क्या होगी, चाल अधिक होगी, इसमें चाल क्या होगी, कम होगी। तो देखिए sine I upon sine R equal V, V क्या है, वी अधिक है, वी वन लिखेंगे चूंकि V one is greater than V two, जब वी वन बड़ा है तो इसके सामने वाला ये एंगल भी बड़ा होगा, अतः I is greater than R, I will be greater than R. I का मान क्या होगा, आर से बड़ा होगा। क्लियर? तो ये आपको समझ में आ गया होगा। जब आर अब बड़ा है, आई बड़ा है आर से, तो आई बड़ा होगा तो आर छोटा हो जाएगा। इस हिसाब से किस पे डिपेंड कर रहा है, चाल पे। आपसे पूछ भी देता है कभी-कभी प्रश्न कि आप कि, कि अपवर्तन किस कारण से होता है। प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जल-, चलती है, जाती है, तो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, इस घटना को तो अपवर्तन कहते हैं। अपवर्तन होता किस कारण से है, तो आप बताएंगे प्रकाश की चाल का भिन्न भिन्न माध्यमों में भिन्न भिन्न होने के कारण ही प्रकाश में अपवर्तन होता है। क्लियर? तो ये होता है प्रकाश का अपवर्तन। अब देखो अगर क्या करें, सघन से विरल में जाए, सघन से विरल में जाए, ठीक है, सघन को ऐसे डिनोट कर देते हैं साइन से, सघन से विरल में जा रही, तो जब सघन से विरल में जाती है तो यह अभिलंब से दूर हट जाती है ऐसे। क्लियर? तो अब क्या होगा, जब सघन में, अब इसमें, अब ये है आई और ये है आर, तो साइन आई स्नेल के नियम के अनुसार sine I upon sine R equal भी क्या होगा, V one upon V two, क्योंकि वन एंड टू। अब क्या होगा, चाल इसमें अधिक है विरल में, तो ये वाला बड़ा होगा आर, आई क्या होगा, छोटा होगा। क्लियर? अब देखिए एक चीज, इससे एक कॉन्सेप्ट बनेगा कि यदि हम इसके मान को बढ़ाते जाएं तो आपको पता है कि ये इससे अधिक होगा, तो इसके मान को हम लोग धीरे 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 बढ़ाते गए, जैसे हम बढ़ाते जाएंगे ये भी बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। एक स्थिति ऐसी आएगी कि जब प्रकाश किरण कहाँ से जाएगी, अपवर्तक तल से होके जाएगी, सी से होके जाएगी, ब्लू वाली लाइन से। क्लियर? कि एक स्थिति ऐसी आएगी, क्या स्थिति आएगी कि यदि यह माध्यम सघन है तो प्रकाश की किरण अगर इस आपतन कोण का मान हम बहुत अधिक बढ़ा दें, यदि इस आपतन कोण का मान बहुत अधिक बढ़ा दें तो एक स्थिति ये आएगी कि क्या होगा, प्रकाश की किरण इस अपवर्तक पृष्ठ से होके जाएगी, अर्थात जो ये अपवर्तन कोण होगा वो कितने डिग्री का हो जाएगा, 90 डिग्री का हो जाएगा। और ये क्या था, आपतन कोण आई। तो इस स्थिति में इस आपतन कोण को बोलते हैं क्रांतिक कोण, क्रांतिक कोण। क्लियर। तो क्रांतिक कोण की अब अगली हेडिंग आपकी आएगी क्रांतिक कोण, क्रांतिक कोण, इंग्लिश में बोलते हैं क्रिटिकल एंगल, क्रांतिक कोण बोलते हैं। अब देखो समझो क्रांतिक कोण क्या है कि यदि आपतन कोण का मान क्या किया जाए, यदि अपवर्त सघन, ये कौन सा माध्यम था, सघन माध्यम, ये कौन सा माध्यम है, सघन, ये कौन सा है, विरल, सघन माध्यम, विरल माध्यम। तो विरल माध्यम, सघन माध्यम में बना हुआ आपतन कोण, सघन माध्यम में बना हुआ आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण कितना है, 90 डिग्री है। ये क्या है, अपवर्तन कोण। तो सघन माध्यम में बना हुआ आपतन कोण, ये सघन माध्यम में बना आपतन कोण है आई। सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण क्या होता है, 90 डिग्री होता है। सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण 90 अंश होता है, क्या कहलाता है, क्रांतिक कोण कहलाता है। इसे कैसे प्रदर्शित करते हैं, सी से प्रदर्शित करते हैं। और कभी-कभी इसी को किससे लिख देते हैं, आई और सफिक्स में सी लिख देते हैं। सी का मतलब क्या है, क्रिटिकल एंगल। तो ये बात हो गई किसकी, क्रांतिक कोण की। आपसे कह देगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है, तो आप क्या करें, यदि इसका मान हम और बढ़ा दें, इधर कर दें, तो प्रकाश की किरण कैसे जाएगी, ऐसे जाएगी, ऐसे, इस प्रकार जा रही है। आपतन कोण का मान क्या किया गया, क्रांतिक कोण से अधिक कर दिया गया, कि आई का मान क्या किया गया, ग्रेटर देन सी कर दिया गया। तो प्रकाश की किरण क्या होती है, विरल माध्यम में न जाकर सघन माध्यम में ही वापस लौट आती है। यदि आपतन कोण का मान, आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक कर दें तो प्रकाश किरण विरल माध्यम में न जाकर सघन माध्यम में वापस लौट आती है। और इस घटना को क्या कहते हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। तो हेडिंग डालेंगे पूर्ण आंतरिक परावर्तन।
टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टी आई आर इसको बोलते हैं शॉर्टकट में। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है? यदि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक कर दें, यदि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक कर दें तो प्रकाश की किरण विरल माध्यम में न जाकर सघन माध्यम में वापस लौट आती है और इस घटना को ही क्या कहते हैं? पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की आपसे शर्तें पूछ देगा तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन की दो शर्तें होती हैं। नंबर एक, आपतन कोण पहला माध्यम क्या होना चाहिए? प्रकाश किरण कहाँ से जा रही हो? सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हो। पहला क्या हो गया? प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हो। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की दो शर्तें हैं। नंबर एक, प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हो, और नंबर दो, क्रांतिक कोण का मान आप, आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक हो। दूसरा नियम के दूसरा क्या है शर्त? कि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक हो। क्लियर? तो नोट कर लीजिए क्या, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगली हेडिंग है प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता। प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता। अब देखो समझो, reversibility of light ray. Derivation के आपके थ्योरी के बेस में कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान समझना काफ़ी इजी है, कुछ ज़्यादा टफ नहीं है। यदि इसको क्या करें, ये हो गया माध्यम एक, ये हो गया माध्यम दो, ठीक है। तो फर्स्ट चीज तो प्रकाश किरणों का जो पथ क्या होता है वो उत्क्रमणीय होता है। मतलब अगर प्रकाश किरण ऐसे जा रही है और ये ऐसे हट रही है, ये आई एंगल हो गया और ये आर हो गया। तो यदि हम प्रकाश की किरण को क्या करें, इस माध्यम दो से इसी आर एंगल पर आपतित करें तो क्या होगी, अपवर्तन कोण क्या होगा, स्मॉल आई होगा। क्लियर? मतलब पथ आपका सेम यही होगा, इसी को बोलते हैं प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता। इससे एक फार्मूला बनता है डेरिवेशन, देखो उसको समझेंगे कि क्या किया। सबसे पहले तो माना एक प्रकाश की किरण की किरण को माना एक प्रकाश की किरण को माध्यम एक से, माध्यम एक से स्मॉल आई कोण पर आपतित किया जाता है, आपतित किया जाता है, जिसके लिए माध्यम दो में अपवर्तन कोण कितना है, स्मॉल are है, जिसके लिए माध्यम दो में अपवर्तन कोण क्या है, स्मॉल are है। तब स्नेल के नियमानुसार, स्नेल के नियम से, स्नेल के नियम से आपने क्या पढ़ा है कि sine i upon sine r, sine i upon sine r equal होता है वन एंड टू। इक्वेशन हो गया, समीकरण हो गया फर्स्ट। अब क्या करें, यदि प्रकाश की किरण को माध्यम दो से माध्यम एक में डाला जाए, माध्यम दो में स्मॉल are कोण पर आपतित किया जाए, जिसके लिए माध्यम दो में अपवर्तन कोण कितना हो, स्मॉल are हो। अब लिखेंगे यदि प्रकाश की किरण को माध्यम दो में दो से स्मॉल are कोण पर आपतित किया जाए, जिसके लिए माध्यम एक में अपवर्तन कोण कितना हो, स्मॉल आई हो, तब स्नेल के नियम से, स्नेल के नियम से क्या हो जाएगा, sine i upon sine r. अब की आपतन कोण क्या होगा, आर, और अपवर्तन कोण क्या होगा, आई। और अब किसके सापेक्ष, माध्यम दो के सापेक्ष माध्यम एक का, ये क्या था, माध्यम दो, माध्यम दो के सापेक्ष माध्यम एक का कोण। इक्वेशन हो गया सेकंड। क्लियर। अब क्या होगा, ये समीकरण एक हो गया, समीकरण दो हो गया। जब वन एन टू था, जब पहले से दूसरे में डाल रहे थे तो वन एन टू था, जब दूसरे से पहले में डाला तो टू एन वन होगा। जब दूसरे से डालना है तो आपतन कोण आर लिखेंगे और अपवर्तन कोण क्या लेंगे, आई लेंगे। अब क्या करेंगे, समीकरण एक व दो का गुणा करने पर, समीकरण एक व दो का गुणा करने पर, जब समीकरण एक व दो का गुणा करेंगे तो समीकरण एक था sine i upon sine r, तो ये हो जाएगा sine i upon sine r गुणा समीकरण दो का एल एच एस हो जाएगा sine r upon sine i, इसका L H S R H S हो जाएगा वन एन टू, तो यहाँ लिखेंगे वन एन टू, इसका आर एच एस हो जाएगा टू एन वन, तो हो जाएगा two N one. Sine i से sine i cancel, sine r से साइन आर कैंसिल, तो one N two into two N one equal क्या आ जाएगा, इस तरफ सब कट गया तो क्या बचा वन। तो एक तो आपका ये फार्मूला बन गया, या यहाँ से ही फार्मूला एक आप बना सकते हैं क्या, वन एन टू बराबर वन अपॉन ये गुणा में है तो भाग में आ जाएगा टू एन वन। क्लियर। अब जैसे अगर आपको यहाँ पे ए एन जी दे रहा है, ए एन जी, तो इसका क्या होगा, वन अपॉन एग्जाम्पल के तौर पर क्या हो जाएगा, जी एन ए। क्लियर। अब यदि तीन माध्यम हो, यदि तीन माध्यम हो, Numerical में इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ध्यान देना, तो क्या होगा, one N two two N three into three N one, क्रम से एक दो तीन और इधर दो तीन एक बराबर कितने के, वन के। क्लियर हुआ? ठीक, नोट कर लीजिए, इससे रिलेटेड एक Numerical बता दें। अब देखो इसी से रिलेटेड Numerical देखिए, प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता से, कि यदि आपसे कह रहा है कि वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक चार बटे तीन है, पहला वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, वायु मतलब ए और जल मतलब डब्ल्यू, दे रहा है चार बटे तीन है। वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक चार बटे तीन है। आपसे कह दे जल के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक पूछ रहा है, आपसे पूछ दे जल के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक क्या होगा, डब्ल्यू एन ए निकालना है। तो आपको पता है वन एन टू बराबर क्या होता है, one upon two N A. तो अगर हम इसको आगे ले जाएंगे तो इसका उल्टा करके यहाँ लिख देंगे ए एन डब्ल्यू। तो डब्ल्यू एन ए बराबर ए एन डब्ल्यू कितना दे रहा था, चार बटे तीन, इसका मतलब ये उल्टा कर देंगे तो डब्ल्यू एन ए बराबर हो जाएगा तीन बटे चार। ये हो गया, ये आ गया आपका फार्मूला। दूसरा देखिए Numerical, नोट कर लीजिए। इसके बाद सेकेंड Numerical आपसे कह रहा है वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक चार बटे तीन है। सेकेंड है वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक चार बटे तीन है, आपको पूरा लिखना है, हम शॉर्ट में लिख रहे हैं। वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक तो ए एन डब्ल्यू दे रहा है चार बटे तीन, और आपसे कह रहा है कि क्या है वायु के सापेक्ष जल का, यहाँ पे लिखेंगे वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक कितना है, वायु के सापेक्ष जल कांच का अपवर्तनांक, वायु के सापेक्ष कांच, कांच मतलब ग्लास, पूरा लिखेंगे। अब वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक ए एन जी बराबर दे रहा है तीन बटे दो है। तो नंबर एक आपसे कह रहा है कि जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। तो जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, जल के सापेक्ष, जल मतलब वाटर के रिस्पेक्ट में कांच का अपवर्तनांक। तो याद रखना जो बाद में दिया गया हो उसके पहले कर दो ए एन जी, जो पहले दिया गया हो उसको नीचे कर दीजिए ऐसे, जो बाद में दिया गया हो कांच था बाद में तो कांच वाले का ऊपर, जल था पहले तो जल वाले का नीचे। ए एन जी कितना दे रहा है तीन बटे दो और ए एन डब्ल्यू कितना है चार बटे तीन, तो ये ऊपर जाएगा तीन तिरिक नौ बटे आठ आ गया जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। फिर आपसे पूछ रहा है कांच के सापेक्ष जल का, कह रहा है सेकंड में इसी के कांच के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, कांच के सापेक्ष जब जल का निकालेंगे जी एन डब्ल्यू, तो जी एन डब्ल्यू क्या होगा, इसका उल्टा हो जाएगा one upon W N G, G N W one upon W N G. तो डब्ल्यू एन जी कितना दे रहा है नाइन अपॉन एट, उल्टा कर देंगे क्या हो जाएगा एट अपॉन नाइन, ये सेकेंड आंसर हो गया। तो ये हो गए प्रकाश किरणों की उत्क्रमणीयता से रिलेटेड Numerical, नोट कर लो।